हाई गाइज इस एंजा कुमार, वेलकम लू संजाफिटनेस आज हम बात करेंगे कार्ब औडेक्स के वारे में अलड़ी में बात करके हैं लास्ट वीडियो में putine और fat के वारे में ढ़ली हम अलड़ी जानते हैं कि जो हमारे Macronian nutrients हैं आपके कावस हैं, protein और fat हैं तो जो मैंने प्रोटीन और फैट के वीडियो बनाए हुए वो आप जा के देख सकते हैं काफी इंफर्मेटिव वीडियो हैं जो आपके हैथ के लिए बहुत जरूरी है और अगर वीडियो नहीं देखे हैं मैं आपको लिंक डिस्क्रिशन में डाल दूँगा अब बात करते हैं काफ्स के बारे में काफ्स जो बना है वो आपके कारवन, hydrogen, oxygen, oxygen, शिम्ल के बना है आपको पता ही है ज़्यादा केमिस्की में हम जाहेंगे नहीं यह ज़ागा क्लासिफिकेशन के बात करूं में तो यह साकराइटस हैं मोनोसकराइटस, डाइ साकराइटस, अगुली कि ऐसे लिखेया, यह हमें क्यो जरूरी है, हमारे बोडी के लिए जो जो काव से मिलता इन्दर... हमारे जो डायट के अंदर होना चाहिए, जो होता है Ready डायट के अंदर 50-60% काफ्स से मिलती है है जो हमें इनर्जी मिलती है केलोरीज मिलती है नमीटि का रहा है जो इंडैना आज में आज कल लग गोग वाश 70-80% काफ्स काफ्स होता है तो उस्की बाद नहीं कर रहा है मैं खृडि डाय unanim Х ils बात कर रहा हूँ तो आप वो भी दे सकते हैं, कि अपना डाईट प्लाइन कैसे डिजाइन करें, उस का भी लिंक में ए डिस्कुशन में डाल दूना, दो तरह के कार्फ्स होते हैं, आपके लेवनिल लेंग्वेज में बात करें, तो सिंपल कार्फ्स और कॉंप्लेक्स कार्फ्स, तो simple carbs के अंदर fiber नहीं होता है, इस दा white carbs और complex carbs, इस दा healthy carbs, good carbs जो हमें यूज करना चाहिए अब simple carbs को हम कों से हैं और यह हमें क्यों यूज नहीं करने चाहिए तो इसके लिए हम जानते हैं कि क्यों यूज नहीं करती है जब हम कोई भी food खाते हैं, means जैसे हमने protein खाया, तो protein जो हमारे stomach में जाता है, तो वो break down होता है amino acids में और fat जब हम खाते हैं, तो वो break down होता है fatty acids में तो अब हम carbs जब खाते हैं, तो वो break down होता है glucose में और वो glucose हमारे blood stream में जाता है और blood stream से हमारे cells को मिलता है body cells को मिलता है जिससे कि हमें energy मिलती है और वो हम सारे काम कर पाते हैं पूरे दिन energetic रहते हैं जब हम simple carbs खाते हैं तो वो हमारे समझ में जाके break down होता है glucose में और हमारे blood stream में जाता है बहुत ज़्यादा glucose बन जाता है हमारे blood stream है इससे कि insulin release होता है pancreas से बहुत ज़्यादा जिसे कि हमारे cells को energy मिल सके बट इतना ज़्यादा glucose blood में कट्टा हो जाता है तो हमारे cells को मिलनी पाता means हमारे muscle cells को नहीं मिल पाता इससे के हमें energy नहीं मिलती और हम low energy feel करते हैं और insulin भी बहुत जाता बनता है muscles को glucose देने के लिए बट वो भी काम नहीं करता है और insulin बनता लगता है जिसे insulin resistance की प्रॉड़म में रती है means type 2 diabetes की दिक्कत हो जाती है अब ना आपके muscle को energy मिल रही है और आपके ब्लड के अंदर भी ग्लुकोज बहुत ज़्यादा है, कट्टा हो गया, तो ताइप 2 डियाइटीज की दिक्कत हो गई, जिससे कि आपकी बीपी की प्रॉडम हो गई, तो आपको कार्डियो वैस्कुलर डिजीस हो जाएंगी, जिससे कि हार्ट की प्रॉडम्स हो स मुसल्स को मिला नहीं कर दो फैट रहे हो जाता है, तो आपने दिखा हो, अपने आसपास या मैं आसपास, अथा को देखता ही हूं कि हर किसी का पे पट्रॉडम्स हो जो प्रॉडम्स हो तो हर किसी का पेट यहां पर निकला हो इह ओ, तो इसिरिये कि वो सिम्पल काफ ले र disoph welific라고.' कि यह सींपल कास्स लेने से हमें कितनी सारी दिक्तें हो जाती है कि एक to आपका बीपी बड़ गया हुए आपका मसल को आनरजी नइ मिले तो आप पीड कर रहरे हैं पूर से मिसलोש नइ मिल रहा है क्पूरिड़्य हो तो अप एनरजी नहीं मिल रहा है आप जॉइन पेन रहेगा तो आप जो छोटी मोटी जो फिजिकल अक्टिविटी करते भी होंगे तो भी नहीं होंगी So later on health problems आपको होनी है इक simple cough से तो ये छोटी चीज नहीं है बहुत ज़्यादा important चीज है कि आपको simple cough नहीं लेने है तो आप को करना क्या है आप? Simple cough में होता है कि आपके white rice होते हैं आपके white oats होते हैं जो आप जो खाते हैं लोग मौंडिंग में वो सारी चीज़े हैं और आपके होगे रोटी वाइट रोटी होगई आपकी pizza होगया, burger होगया, cold drinks होगई, chocolates होगई, candies होगई, momos होगई और भार, maggie, chaumine, जो लोग आजकल खाये रहें, डेली खाते हैं और हफते में चाप चाप दिन, पांच-पांच दिन खा रहे हैं तो यह दिक्कते हैं इसलिए हैं, पहले के लोगों के पेट इसलिए नहीं होते थे इतने जादा, क्योंकि फिजिकल अक्टिवटी तो थोड़ी बहुत थी और थोड़ी और थोड़ी और ज्यादा थी पैदल चलते थे और ऐसी चीज़े नहीं खाते थे जैसे कि आज कर खा रहे हैं, आज कर तो और किसी का पेट निक लगड़ा है और उनको बोलो के बहुत यह चीज़े नहीं तो बोलते हैं कि नहीं हमें तो बहुत टेस्टी लगती है तो यह भी एक फ्रॉब माइंड का भी प्रॉलम है जो इस नहीं दिलीज होता है इस नहीं को चीज़े खाने से बहुत चीज़े लग रही है तो एक माइंड की दिक्कती भी सुरी होगी, मेंटल प्रॉलम भी सुरू होगी, यह डॉपोमेंट के जाल में फस गए, तो इसके उपर भी में एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जो लेना क्या है अपने complex carbs, healthy carbs, so complex carbs में क्या क्या आता है, आपके white oats नहीं लेने है आपने rolled oats लेने है और steel cut oats लेने है, आपने brown rice लेने है, आपने quinoa लेना है, आपका whole wheat flour जो आता है market में या चक्की से आप दे सकते हैं, जिसके अंदर fiber हो, जो पहले के लोग यूज करते दे आता है, जिससे आपका insulin लिस्पैक नहीं उता है, और ये सारी तिक्रते नहीं होती थी, तो ये सारी चीज़ें आप यूज करेंगे, तो आप healthy रहेंगे, और fit रहेंगे, और energetic भी रहेंगे, तो ये मेरी information थी पूरी काॉस को लेके, जिससे के आप healthy रहेंगे,